सामने देखें आप, लिखा हुआ है Pradhanmantri Sangrahalaya, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर museum बेसिकली, ठीक है। तो आइए अंदर की तरफ चलते हैं। पहले जस्ट मैंने पहले एक्चुअली गाड़ी अंदर पार्क की, उसके बाद मैं बाहर आया। मैंने बोला बाहर से आपको ना एक कंप्लीट व्यू दिखा दें। ये गोल चक्कर पे ही पड़ता है सामने, this is the round about. अब ये वाला इलाका बेसिकली Teen Murti Marg एरिया है ये दिल्ली में। मेरे मुँह से द्वारका निकलने वाला था एक्चुअली, हर वीडियो में ज़्यादातर द्वारका के ही बनाता हूँ ना। तो ये जैसे ही आप गेट से अंदर एंट्री करेंगे तो वो साइड में गार्ड साहब थे, वो मुझे बोल रहे थे अरे अरे कहाँ जा रहे हो। मैंने बोला सर अभी तो मैं आपके सामने से पार्किंग करी है, मैं गाड़ी लेके गया हूँ, आइडेंटिटी कार्ड दिखाया है और अंदर आ रहा हूँ, आप फिर मुझे दोबारा रोकने कहते जी मैंने पहचाना नहीं, जाएँ जाएँ। मैंने बोला ठीक है, thank you sir. तो यहाँ पे आपको आइडेंटिटी कार्ड आपका पूछेंगे तो कुछ ना कुछ अपने जो है दस्तावेज़ आप लेके आइएगा, जिससे कि आपकी शनाख्त हो सके, आपकी आइडेंटिफिकेशन हो सके। तो वो सामने पार्किंग है, पार्किंग भी मैं दिखा दूँ because मैं कंसर्न था कि यार गाड़ी कहाँ लगाएंगे, क्योंकि ये एरिया ऐसा है, पॉलिटिशियंस का एरिया है आसपास, यहाँ पे भाई साहब गाड़ी टो हो जाती है, ट्रैफिक पुलिस घूमती रहती है आसपास। तो ये सामने this is the parking spot, free parking है। पर्ची वो ऐसी ही दे देते हैं, मतलब टिकट जो दे रखी है पार्किंग की वो वैसी ही है, एक आइडेंटिफिकेशन के लिए ही कि भैया आपकी गाड़ी यहाँ पे पार्क हुई थी, बाकी उसका ऐसा नहीं है कि आपको पेमेंट करनी पड़ेगी कुछ भी। तो ये टिकट काउंटर है। अब अंदर वीडियो नहीं बनाने दे रहे थे टिकट काउंटर के ना, तो यहाँ बाहर सारी डिटेल्स हैं, आप वीडियो को जैसे ही मैं करीब जाऊँगा वहाँ आप पॉज करके देख सकते हैं, अदरवाइज़ मैं बता दूंगा। फ्री लॉकर्स अवेलेबल हैं। ये प्राइस देख लें आप टिकट की, पर पर्सन बारह साल से ऊपर वालों के लिए पचास रुपये है, पाँच से ग्यारह साल वालों के लिए चालीस रुपये है और पाँच से छोटे बच्चों के लिए फ्री है। वो कुछ एड ऑन्स भी हैं, वो सेल्फी विद प्राइम मिनिस्टर की पचास रुपये की टिकट है, वॉक विद प्राइम मिनिस्टर की पचास रुपये की टिकट है। लास्ट एंट्री आप देख सकते हैं छः बजे बंद हो जाएगा ये, तो पाँच बजे आपकी लास्ट एंट्री है। सवेरे ये जो है दस बजे खुल जाता है और शाम को छः बजे बंद हो जाता है। गूगल मैप पे भी सेम Timings है। गूगल मैप पे आप डालेंगे Teen Murti Marg या Teen Murti Marg को भी गोली मारे आप, आप डायरेक्ट Pradhanmantri Sangrahalaya डाल देंगे ना, क्योंकि ये इतनी मशहूर जगह है, इतनी फेमस जगह है, ये आप सीधा आप यहाँ पहुँच जाएंगे। वक्त मैंने बता दिया सुबह दस से छः। ये पार्क है बेसिकली अंदर ही ना, क्योंकि काफ़ी बड़ा एरिया है। तो जैसे ही आप अंदर एंटर करेंगे तो ये आपको एक बेसिकली ये बिल्डिंग वन में हम खड़े हैं, सामने बिल्डिंग टू है, तो सारी डिटेल्स है। बाकी आप चाहें तो इस वीडियो को पूरा देखें तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज़ आप बेशक स्किप कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें जो है बेसिकली सारी जानकारी है, हमारे हिस्टोरिकल फैक्ट्स हैं, भारत के प्रधानमंत्रियों ने क्या-क्या जो है डेवलपमेंट्स की है, किस किस वक्त पे क्या-क्या डेवलपमेंट हुई है 1947 से लेकर के अभी तक पूरे 2021 तक, क्योंकि 2022 में ये जो है museum बना है, संग्रहालय मतलब museum ही हो गया प्योर हिंदी में। तो ये आप देख लें, ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का चैप्टर था, यहाँ पे डिटेल्स बताई हुई है। एक्चुअल में क्या है कि पूरे museum को दो भाग में डिवाइड किया गया है। पहला, पहली बिल्डिंग है, फिर सेकंड बिल्डिंग है। पहली बिल्डिंग है वो बेसिकली नेहरू museum थी, पहले नेहरू museum एंड लाइब्रेरी थी। तो पहली बिल्डिंग है न्यू नेहरू museum वाली, और सेकंड बिल्डिंग जो है बेसिकली वो मेन जो आपका museum स्टार्ट होता है, Pradhanmantri Sangrahalaya. ये आप सामने देख सकते हैं भारत का संविधान, कॉन्स्टिट्यूशन। तो पहले ब्लॉक में यही सारी चीज़ें हैं। वैसे तो देखा जाए तो हमने तो खैर इसको मेरे ख्याल में सवा घंटे में कवर कर लिया था। वो सवा घंटे में एक जनरल पब्लिक की नज़र से कवर होता है। ये देखें आप, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, आप पॉज करके जहां आपको दिल करे वहां आप देख सकते हैं।
ठीक है, वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया, ये बाईस, साढ़े बाईस मिनट का हो गया, लेकिन खैर था ही इतना कुछ वहाँ पे दिखाने को। अब अगर तफसील से बंदा डिटेल में दिखाने लगे चीज़ें तो मेरे ख्याल में इसमें तो तीन से चार घंटे का वीडियो बन जाता, लेकिन उतना ना तो मेरा फ़ोन की मेमोरी अलाउ करती है, क्योंकि इसमें ना स्पेस नहीं होती इतनी ज़्यादा कि मैं इतना लंबा बना सकूँ। ये टेक्नोलॉजी देखें, जैसे पन्ने पलटते हैं ना, उस तरीके से आप यहाँ क्लिक करेंगे तो पेजेस टर्न हो जाते हैं। ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स हैं। यहाँ पे इस कमरे में आप आएंगे, पहली बिल्डिंग में इसी तरीके से फर्स्ट फ्लोर और ground ground floor and first floor, दो फ्लोर्स हैं। तो हर फ्लोर पे इस तरह से कमरे हैं जहाँ पे जानकारियाँ दी हुई हैं। ये अमेंडमेंट्स हुए हुए हैं जो भी कॉन्स्टिट्यूशन में, संविधान में जो जो भी बदलाव हुए हैं, क्योंकि अमेंडमेंट ऐसे तो होता नहीं, आपको पता है उसका there is a particular process for the amendment in the constitution of India. तो वो सारी चीज़ें थी। ये लिफ्ट से हम ग्राउंड फ्लोर पे पहले हमने अच्छे से देखा, अभी हम फर्स्ट फ्लोर की तरफ बढ़ चुके हैं। ये जियाना को बहुत पसंद है लिफ्ट में ना, वो बटन दबाना उसको बहुत पसंद है। हमारी सोसाइटी के भी लिफ्ट में ऐसे बटन दबाती रहेगी, मैं गोदी में लूँगा तो कहेगी पापा button button lift button on button on. <laughs> तो ये वाला फर्स्ट फ्लोर पे आते हैं तो ये डेडिकेटेड है जवाहरलाल नेहरू जी के लिए। ये पहला वाला ब्लॉक, इसमें देखें आप उनकी फैमिली एंड अर्ली एजुकेशन की बात हुई है। सेकंड वाले में जब वो बैरिस्टर बनते हैं 1905 से 1912 के लिए। थर्ड वाले में अर्ली इन्फ्लुएंस से जो जो उनकी उम्र में हुए थे 1916 तक। फिर ये मैरिज का है, 1916 में उनका उनकी शादी हो गई थी। ये है महात्मा जी के साथ 1916 से लेकर के। तो सारी डिटेल है, ठीक है। अंदर गिफ्ट सेक्शंस भी हैं, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये भी सारी हिस्ट्री से रिलेटेड, ये बैट्स हो गई हैं सामने, स्वॉर्ड हो गई हैं, ये वॉकिंग स्टिक्स आएंगी अभी यहाँ पे। ये देखें आप, ये भी वॉकिंग स्टिक्स है। एक गिफ्ट सेक्शन था, वो बड़ा इंटरेस्टिंग लगा मुझे। बाकी कुछ वो सेकंड बिल्डिंग में walk with prime minister, selfie with prime minister and a letter with prime minister, आपका नाम के साथ, सिग्नेचर के साथ प्रधानमंत्री के। पार्टीशन की डिटेल्स यहाँ पे दी हुई हैं, देखें 1947। तो अगर आप हिस्ट्री में रुचि रखते हैं, इतिहास में आप रुचि रखते हैं, तो ये बहुत मज़े की जगह है। बाकी मैं तो भी बच्चों के साथ आता हूँ तो मैं तो एक्सप्लोर करने के लिए आया हुआ था। यहाँ पे जवाहरलाल नेहरू जी की he died in this room, तो उसको भी कवर किया हुआ है यहाँ पे इन्होंने। सारी चीज़ें एज it is रखी हुई हैं। अब जो भी सरकार का प्रोटोकॉल होता है, जो प्रोसेस होता है, जिस तरीके से चीज़ों को मेंटेन करके रखा जाता है, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे हैं। तो ये आप देख सकते हैं, this is the sitting room है, वो सोफ़ा वगैरह हो गया, साथ में उनका बेड भी डला हुआ था। मेरी वाइफ पूछ रही थी कि अरे बेड की हाइट थोड़ी सी छोटी है, हाइट मतलब लेंथ, तो मैंने कहा कि नेहरू जी की जो हाइट थी वो थोड़ी छोटी थी, तो इस वजह से, या क्या पता पहले ज़माने में बेड की हाइट भी थोड़ी सी छोटी रहती होंगी लेंथ। ये इनका स्टडी रूम हो गया, दूसरा रूम हो गया। तो इस तरीके से यहाँ पे सारी चीज़ें हैं। वो सामने लैंडलाइंस रखे हुए हैं, उस ज़माने में तो इसी टाइप के लैंडलाइन हुआ करते थे। एक और सेकंड ब्लॉक में भी ना एक लैंडलाइन का सेक्शन है, इंटरनेट का सेक्शन है। पहला इंटरनेट प्रोफेशनल लोगों के लिए पाँच हज़ार रुपये का शुरू हुआ था नाइनटीन नाइन्टी समथिंग में। ये सिटिंग रूम आ गया, ये देखें इनका नेहरू जी का सिटिंग रूम। ये बेसिकली मैंने बताया पहला जो बिल्डिंग है ये नेहरू जी को डेडिकेटेड है, इनमें मतलब उनके बारे में ज़्यादा डिटेल है यहाँ पे ना, क्योंकि पहले नेहरू museum हुआ करता था, साइड में ही नेहरू प्लानिटेरियम प्लानिटोरियम है, नेहरू लाइब्रेरी है। ये देखें आप, श्री जवाहरलाल नेहरू गैलरी, तो ये आप इनकी गैलरी है, इनकी बहुत सारी तस्वीरें, इनकी स्पीचेस हैं। वो आ, क्या था वो डेस्टिनी विद क्राइस्ट करके कुछ था, सॉरी मुझे याद नहीं आ पा रहा। यहाँ पे लिखी हुई है वो स्पीच है, यहाँ पे देखें आप पूरी की पूरी ना। तो क्योंकि जो उन्होंने दी थी because that was world famous, वो उस टाइम पे 1947 के टाइम पे वो प्रधानमंत्री की, पहले प्रधानमंत्री की भारत के, उनकी स्पीच थी। ये वॉर ऑफ 1947 से 1948, मतलब बहुत जानकारी है इतनी कि क्या बताएँ। लिबरेशन ऑफ गोवा, गोवा किस तरीके से आज़ाद हुआ था और वो सारी जानकारी है यहाँ पे। यहाँ पे आप खड़े होकर पढ़ सकते हैं, वो बटन्स थे, आप वो बटन्स प्रेस करके ऑडियो गाइड्स थी, आप वो परचेज़ कर सकते हैं और वो रिटर्न भी करनी होती है बाद में सुनने के बाद। तो मतलब वो हेडफोन्स, ईयरफोन्स एंड वो सब सारी चीज़ें। ये तोश खाना हो गया, गिफ्ट्स वगैरह। यहाँ पे वो अंकल जी थे, वो उन्होंने मुझे बोला जी वीडियो ना बनाए आप यहाँ पे, लेकिन वो इतना हार्श नहीं बोलते हैं, उनके सामने आप ना बनाएं या फिर उनको रिक्वेस्ट करोगे तो वो कह देंगे ठीक है जी थोड़े थोड़े बना लो, मतलब इतना हार्श नहीं है। क्योंकि नीचे से अभी तक मैं बनाते आ रहा था, बट अभी उन्होंने सिर्फ यहाँ पे मना किया। तो मैं उनसे यही कह रहा था सर मैं तो अभी सबके सामने बना के आ रहा हूँ, किसी ने मना नहीं किया। तो वो कहते नहीं हमारा फोकस इसी पे होता है। तो मैंने कहा ठीक है जी। मैंने बोला मैं इस तरह से वर्टिकल वाली बना लूँ हल्के से थोड़े, तो कहते बना लो जी। तो इसलिए मैंने थोड़े बहुत वर्टिकल शॉट्स लिए हैं जहाँ पे वो मना कर रहे थे, क्योंकि वो कहते वीडियो मत बनाओ, ऐसा छोटी सी रील राल बनानी हो वो कोई बात नहीं, वो तो फिर जगह को भी प्रसिद्ध करती है तो ज़्यादा लोग आएंगे। ये श्री इंदिरा गांधी, श्रीमती इंदिरा गांधी जी का बेडरूम है, ये भी देखें आप ज़रा, ये उन्हीं का ही परिवार है पूरा। तो ये देखें आप, ये इनका इस तरीके से वो पीछे बेड हो गया, यहाँ ये सोफ़ा ऑल हो गया, वो उस टाइप के अलमीराज हो गए, ये सारी चीज़ें हो गई। ये फिर इस तरीके मैंने दोबारा उसी बेडरूम को एक वर्टिकल एंगल में रील के सॉर्ट ऑफ जैसे इंस्टा पे डालते हैं इस तरह से मैंने ये मतलब पोर्ट्रेट सॉर्ट ऑफ। ये गिफ्ट्स वगैरह जो प्रधानमंत्री को गिफ्ट्स मिला करते थे, ये देखें आइवरी की है ये, तो ये नेपाल से मिली थी, नेपाल के गिफ्ट है। मैं वही सोच रहा था लेकिन यार ये आइवरी वैसे तो सरकार मना करती रहती है, लेकिन गिफ्ट्स एक दूसरे को देते रहते हैं। ये यूएसएसआर से आया था आइवरी का, ये भी, ये भी फिर आइवरी मतलब वही हाथी के दांतों का सारी चीज़ें। ये कौन से मुल्क से आई हुई हैं देखें जी आप, टॉय आइवरी, ये बर्मा म्यांमार से आई हुई है। ये तो खैर गिफ्ट्स प्रधानमंत्री जी एक दूसरे को देते रहते हैं हर कंट्री अच्छे रिलेशंस मेंटेन करने के लिए और अच्छी मेमोरीज़ के लिए। ये वाला कहाँ का है, ये भी थोड़ा सा आप जूम इन कर लेंगे, चाइना का है मेरे ख्याल में। तो ये बनाया हुआ है मॉडल, ये टर्की का था शायद, हाँ जी ये टर्की का है। मॉडल्स अलग अलग के, ये चाइना का है मेरे ख्याल में, ये उन्हीं की एंटीक सॉर्ट ऑफ ये पेंटिंग्स ही होती है ना। ये कहाँ का है ये समझ नहीं आ रहा, पता नहीं कहाँ का है, मतलब बहुत अच्छे थे। ये गिफ्ट सेक्शन तो मेरे को पर्टिकुलरली फर्स्ट ब्लॉक में गिफ्ट सेक्शन भी है फर्स्ट फ्लोर पे ना, तो फर्स्ट वाली ब्लॉक यानी फर्स्ट वाली बिल्डिंग में ये गिफ्ट सेक्शन मुझे बहुत पसंद आया क्योंकि बढ़िया थे, ये सारी चीज़ें अच्छी थी, मतलब देखने लायक है। यहाँ पे क्या है ना कि अब जैसे मैं तो भी बच्चों के साथ गया था तो मेरे को तो उनको ध्यान रखना पड़ता है, छोटी बच्ची है, बीवी भी बेचारी उठा उठा के थक जाती है उसको गोदी में, क्योंकि बच्चा गोदी मांगते रहता है बार बार, तो सारी चीज़ें देखनी होती है। अदरवाइज़ जैसे अगर मैं अकेले गया होता खाली तो, तो मेरे ख्याल में मैं तो आराम से दो चार घंटे लगा के आता, क्योंकि ये भी देखें ये आइवरी बॉक्स हो गया, ये चाइना से मिला था हाँ, भारत के प्रधानमंत्री जी को, जो भी उस टाइम पे होंगे। और ये क्या है, ये भी आइवरी का सेट है।
ये इस टाइप की चीज़ें हैं यहाँ पे। तोशा खाना, तोशा खाना लिखा हुआ था। ये यूएई से है, मॉडल ऑफ अ मॉस्क, एक मस्जिद का मॉडल हो गया ये, बेहतरीन खूबसूरत। ये कहाँ से? उसे उज़्बेकिस्तान से है, समरकंद, समरकंद उज़्बेकिस्तान से। ये तो हाँ मॉडल्स इनके देख के ऐसा महसूस हो रहा है। ये इंडिया से ही मिला था, चैरियट इंडिया का हो गया। और ये वाला आए देखें ज़रा, ये कहाँ का है? ये नेहरू जी को दिया गया था। और ये हमारा जिनके लिए हम टीचर्स डे बनाते हैं ये। और बस ये सारी चीज़ें हैं, आप आएंगे। वही है कि भाई आपको इंटरेस्ट हो तो, तो पूरा दिन भी कम पड़ जाए आपको। बाकी अगर एक जनरल आई की नज़र से देखना है कि आप एक्सप्लोर करना चाह रहे हैं कोई जगह को, तो I think एक सवा घंटा तो लग ही जाएगा, क्योंकि बिल्कुल भी ऐसे क्या भागना एकदम सपाक सपाक, थोड़ा सा तो बंदा देखेगा, रुकेगा, महसूस करेगा चीज़ों को, थोड़ा बहुत पढ़ेगा। वो गिफ्ट सेक्शन है, कुछ कुछ चीज़ें बड़ी इंटरेस्टिंग है, तो वो तो खैर आप पे डिपेंड करता है कि आपको अगर हिस्ट्री में इंटरेस्ट है तो, तो मज़े की चीज़ है। ये एक और ब्लॉक सा था, यहाँ पे भी थोड़ा सा ना, मतलब कुछ ऐसे ऐसे कमरे हैं जहाँ पे स्क्रीन लगाई हुई है, इस पे थोड़े से वीडियोस चल रहे हैं, बैठने की सिटिंग अरेंजमेंट है, आप आराम से, अंधेरा रहता है इन कमरों में, बट आप आराम से बैठ के देख सकते हैं। फर्स्ट ब्लॉक हमारा फिनिश हो गया है और ये सामने सेकंड मेन बिल्डिंग स्टार्ट होती है, वो है मेन Pradhanmantri Sangrahalaya. ये फर्स्ट ब्लॉक था, तो मैं सेकंड की तरफ जा रहा था, पहली बिल्डिंग से दूसरी बिल्डिंग में जा रहा था, पहली इमारत से दूसरी इमारत में। मैंने बोला एक यहाँ से पूरा कवर कर देते हैं आपको, ताकि ये हमने ग्राउंड फ्लोर कवर किया था और फर्स्ट फ्लोर, दो ही फ्लोर हैं इस पर फर्स्ट बिल्डिंग में, ठीक है। अब देखें आप सामने की तरफ, ये सीढ़ियों से आ जाए, नहीं तो ये फिजिकली हैंडीकैप अगर कोई ऐसे हमारे भाई बहन है तो उनके लिए रैम्प बनाया हुआ है, दैट इज़ वेरी नाइस, होना चाहिए। वो सेकंड, वो मेन बिल्डिंग है। ये आप देखें सामने से, मौसम खूबसूरत हो रखा है तो इस वजह से जो वीडियो या तस्वीर आ रही है बेहतरीन आ रही है। तो आइए चला जाए ज़रा। ये देखें Pradhanmantri Sangrahalaya, इसका inauguration by done by honourable prime minister Shri Narendra Damodar Das Modi, और 2022 में हुआ है ये। तो मेरा काफ़ी समय से विचार था आने का ना यहाँ पे। आज भी एक्चुअली मैं प्लान्ड नहीं हुआ, ये हुआ ये कि हम जा रहे थे national Bal Bhavan, but that was close today. हमने गूगल मैप पे रास्ते में देखा, फिर हमने बोला यार एक काम किया जाए, वहाँ से निराश होकर वापस आएंगे, उससे बढ़िया रुख मोड़ लिया जाए, तो हम यहाँ आ गए। तो ये ग्राउंड फ्लोर पे है, ठीक है। इसके भी तीन फ्लोर्स हैं, इसके तीन फ्लोर हैं, उस वाले के दो थे, इसके तीन फ्लोर है, ground floor, first floor, second floor. तो ग्राउंड फ्लोर पे देखा जाए इस तरीके से। अब यहाँ पे हुआ ये कि मेरी प्यारी सी बच्ची को पोटी शोटी लगी, तो फिर उनकी मम्मा ने देख लिया कि जियाना के सिग्नल ये आ गए, तो वो साइड में ही वॉशरूम था, वो उसको ले गई वहाँ पे, मैं बाहर ही बैठा हुआ था। फिर उन्होंने पानी शानी पिया थोड़ा सा, फिर हम लोग निकल गए। जियाना भी खुश हो गई, एक बार वो क्लीन हो गई तो फिर उसको बच्चा या खुश हो जाएगा, साफ़ हो गई थी वो, फिर वो हमने फिर डायपर पहनाया नहीं उसको और फिर हम आ गए। सॉरी एक्चुअली वो इंसिडेंट्स थे तो मैं बस बीच में बोलने लग गया। तो ये देखें आप, ये भी एक छोटा सा यहाँ पे, छोटा सा नहीं अच्छा बड़ा सा कमरा है, यहाँ पे भी फिल्म शिल्म चल रही है सामने, मतलब हिस्टोरिकल फिल्म्स, फिल्म्स मतलब कुछ शॉर्ट्स चल रहे हैं, कुछ जानकारी चल रही है इस बारे में, तो आप देख सकते हैं सारी चीज़ें। आप खुद आएंगे तो ज़्यादा मज़ा आएगा। ये तो ऑब्वियसली अगर आप वीडियो देख रहे हैं इसका मतलब you are interested in coming to this place, तो ये वीडियो का मकसद ये हो गया कि आपको सारी चीज़ें डिटेल में होगी। अब आप खुद आए यहाँ पे और मज़े लें, खुद से पढ़ेंगे देखेंगे चीज़ें तो ज़्यादा मज़ा आएगा। वीडियो में तो क्या है, ये तो दूर से देखा देखी हुई ना, सामने से आप खुद आके अपनी नेकेड आई से देखेंगे तो मज़ा आएगा आपको। तो ये देखिए, ये बड़ी कमाल की चीज़ है भाई साहब, ये मैं आपको सामने से दिखाता हूँ। ये जो है लाल बहादुर शास्त्री जी की तस्वीर बनाई हुई है ये डॉट डॉट से, देखना आप पॉज करके देखना वहाँ पे, ठीक है। एक सेकेंड, ये देखें आप, देखें भाई साहब क्या कमाल की चीज़ है। ये मैंने तक नोट नहीं किया, मेरी वाइफ ने बताई मुझे। मैंने बोला अरे देव साहब शर्म आनी चाहिए यार तुमको, इतनी खूबसूरत चीज़ तुम्हारी नज़रों से चूक गई, मतलब कमाल है यार। ये तो सच में देखें आप, this is a piece of art man, ये आर्ट पीस है, मास्टर पीस है ये। ये बैडमिंटन रैकेट्स वगैरह हैं उस टाइम के, सब हिस्टोरिकल चीज़ें हैं, ये दस्तावेज़ हैं, फिर से डॉक्यूमेंट्स वगैरह आप पढ़ सकते हैं। हिंदू विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी, या ये पीएचडी का सर्टिफिकेट था ये लाल बहादुर शास्त्री जी का। तो ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। ये उनकी न्यूक्लियर पॉलिसी के बारे में जानकारी है, ठीक है। और ये जो मिल्क रिवॉल्यूशन हुआ था उसके बारे में ये रखी हुई है यहाँ पे। आ, ये वो चरखा हो गया, चरखा उस टाइम की चीज़ें हैं सारी की। जय जवान जय किसान, क्या बात है। जवान भी है, सोल्जर भी है साइड में, फार्मर भी है, किसान भी है। तो ये मेन बिल्डिंग है, तो इसमें सारी डिटेल है। ये देखें आप, फॉर्मेशन ऑफ न्यू स्टेट, जो लैंग्वेज के बेसिस पे, लिंग्विस्टिक बेसिस पे, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, जो भी सब स्टेट्स का फॉर्मेशन हुआ था, वो सारी चीज़ें हैं। ये आगे सबमरीन दिखाई हुई है तस्वीर में, और बस बेहतरीन है ये। फिर हम बस ग्राउंड फ्लोर पे ये था, जो आ, आ, सेल्फी वेल्फी सब चीज़ें थी वो सब ग्राउंड फ्लोर पे ही हैं। ये इमरजेंसी की डिटेल्स है 1975 से लेकर 1977 तक, जो भी उस टाइम के डॉक्यूमेंट्स थे, सारी चीज़ें पेपर पे पड़े हुए हैं। ये ट्रांजिस्टर है, पेपर्स भी रखे हुए हैं सारी चीज़ें की, और ऊपर स्क्रीन पे भी सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। तो मतलब सीखने जानने को बहुत कुछ है, बहुत कुछ है। मतलब अगर आप सीखने जानने के मकसद से आएंगे तो तो आप निराश होकर जाएंगे नहीं, आप थक जाएंगे। हम तो आम आदमी के मकसद से आए थे तो मैं लास्ट में तो मैं थक गया था बिल्कुल ही। ये देखें आप, ये थ्री डी मॉडल है, कितनी खूबसूरत ये थ्री डी बनाया हुआ देखें। टेक्नोलॉजी कमाल है भैया, सच में लिटरली कमाल है। ये तो खैर अब लेटेस्ट museum है, 2022 के जो museum बन रहे हैं तो उसमें तो खैर टेक्नोलॉजी ए वन होनी ही होनी है, उसमें तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि टेक्नोलॉजी आपकी डाउन जाएगी। तो ये तो लेटेस्ट मॉडर्न आर्ट है, हाँ, मॉडर्न टेक्नोलॉजी यूज़ करके जो बनाया गया, इसलिए बेहतरीन है। मेरे को इससे याद आ रहा है कि मैं एक नेशनल हिस्ट्री museum है चंडीगढ़ में, वहाँ पे भी गया था मैं। वो तो बहुत साल हो गए उसको, तो भाई छः साल हो गए मेरे ख्याल में। ये देख लें, डिक्लेरेशन ऑफ क्या ये emergency, formation of the Janata Morcha, ये सामने क्या है, प्लेज एंड विक्ट्री रैली, सारी डिटेल्स हिस्ट्री के बारे में। मतलब अगर आप हिस्ट्री के हिस्ट्री में इंटरेस्टेड हैं या हिस्ट्री के स्टूडेंट हैं या हिस्ट्री में और जानना चाह रहे हैं तो बड़ा मज़ा आएगा आपको। Freedom of press, foreign policy, इस तरीके से है।
ये हम फर्स्ट फ्लोर पे आ गए हैं अभी, ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर। ये हमें घूमते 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 थक गए, प्यास लग रही थी। अब जियाना को भी थोड़ी देर उनकी मम्मा गोदी में ले रही थी, थोड़ी देर मैं ले रहा था, तो थकान तो हो ही जाती है बच्चे के साथ। ये section, this is the top most floor, बड़ा खूबसूरत है पाजी। ये आप सामने देखिएगा, ये देखें आप कितनी खूबसूरत हो। जो मेन बिल्डिंग जो बाहर से दिखती है ना, वो ऊपर वाला ब्लॉक ये था। ये S T D, I S D, P C O, ये सब जानकारी है कि कब S T D, I S D ये सब भारत में शुरू हुए थे। वो सामने कंप्यूटर्स रखे हुए हैं, राजीव गांधी, श्री राजीव गांधी एंड कंप्यूटर्स। ये देखें पुराने ज़माने के लैंडलाइन देखें, ये जो फिल्मों में हम देखते थे, ये ऐसे नंबर घूमते थे ऐसे गोल गोल, मज़ेदार चीज़ें हैं पाजी। ये क्या है, the Assam accord, the Mizo peace accord. Okay, मुझे तो पता भी नहीं है सब। बोफोर्स गन, अच्छा हाँ बोफोर्स का तो खैर पता है, तो न्यूज़ में चलते रहता है। तो गंगा एक्शन प्लान, सारी डिटेल्स हैं। मतलब 1947, ये देखें, India became free 1947, Shri Jawaharlal Nehru sworn in as the first prime minister of India 1948। मतलब ये एक गैलरी है, ये आप समझें कि 100 मीटर की है मेरे ख्याल में। इसमें हर साल जो मेजर इवेंट हुआ था उसकी जानकारी दी हुई है। मतलब यहाँ तो हम पढ़ते पढ़ते थक गए और ऐसा महसूस हो रहा था यार देव साहब आपको तो कुछ पता ही नहीं यार, तुसी जिंदा भी हो या सांस ले रहे हो, सिर्फ जानकारी नहीं तुमको, क्योंकि इतनी डिटेल है, इतना तो पता ही नहीं होता। मैं हिस्ट्री अभी नहीं पढ़ता, लेकिन पहले पढ़ता था, तीन एक साल पहले ना, मेरे को काफ़ी रुचि थी हिस्ट्री में, ज्योग्राफी भी पढ़ी मैंने। ऑपरेशन शक्ति, तो ये जो है वो पोखरण में जो हुआ था उसकी डिटेल्स है। ये देखें आप इस तरीके से ना, इन पे खैर इक्विपमेंट्स पे लिखा हुआ है do not touch, ये एक्चुअल इक्विपमेंट्स तो है नहीं, ये तो जस्ट पोर्ट्रे किया जा रहा है आपको सामने ताकि आपकी जानकारी में इजाफा हो, so that you come to know a number of things. ये कैमरे देखे सामने लगाए हुए हैं इस तरह से, cam five six four three two one लिखा हुआ है। ये मेरी वाइफ मस्ती कर रही थी, acting as if she is trying to operate them. ये ऑपरेशन नॉलेज, ये रॉकेट का वो बनाया हुआ था। ये क्या है, सर्व शिक्षा अभियान, एक मिशन ब्लैक बोर्ड भी था मेरे ख्याल में, वो बच्ची पढ़ाओ लड़कियों की एजुकेशन के ऊपर होगा। ये गोल्डन क्वाड्रिलेटरल, ये तो हमने सिविल इंजीनियरिंग में पढ़ा हुआ है, मतलब वो रोड जो कि चारों दिल्ली मुंबई कलकत्ता, दिल्ली मुंबई कलकत्ता चेन्नई को जोड़ता है। ये कारगिल के बारे में था। ये सामने जो है वो है मिट्टी है, rock and soil from Kargil, Tiger Hill Kargil. ये बड़ा बड़ी अच्छी चीज़ थी। ये doctor Manmohan Singh early life and political journey, ये एरिया उनको डेडिकेटेड है, जो जो उनकी अर्ली लाइफ में जो इंसिडेंट्स हुए हैं, उनकी पॉलिटिकल जर्नीज़ में क्या अप्स एंड डाउन्स रहे हैं, क्या उनकी पॉलिसीज़ रही हैं। क्योंकि Pradhanmantri Sangrahalaya है तो उनमें तो प्रधानमंत्रियों के बारे में ही चर्चा की जाएगी। तो इसके बाद फिर नरेंद्र मोदी जी का भी था, ये नरेंद्र मोदी जी का सेक्शन स्टार्ट हो रहा है यहाँ से। ये डिजिटल विलेज दिखाया हुआ है, मतलब जैसे थ्री डी मैप्स वगैरह होते हैं ना उस तरीके से। और यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे कोरोना के ऊपर भी एक थोड़ा सा बनाया हुआ है, ये देखें आप, ये वाला सेक्शन है ना, इसमें आप आइज़ डाल के चेक करेंगे, कुछ कोरोना से रिलेटेड था, मैडम बताए थे। ये मोदी जी की विजिट्स के बारे में बताया हुआ, भूटान गए थे वो कितने बार, ब्राज़ील गए, नेपाल गए, जापान गए, कब गए हैं, कितनी बार गए हैं, क्या कुछ चीज़ें उन्होंने की है। सामने मोदी डॉक्ट्रीन्स, उनकी क्या आइडियोलॉजी रही है।
तो क्योंकि प्राइम मिनिस्टर के तो नाम समझ में आ रहा है तो प्राइम मिनिस्टर museum है तो उन्हीं के बारे में डिटेल्स होंगी। ये भारत का आप देखें ज़रा मैप बनाया हुआ है कि ये वो स्टिक्स से लंबी लंबी, तो बहुत अच्छा है। मतलब यहाँ आके बहुत अच्छा महसूस होता है। वैसे तो इंसान खबरें पढ़ता है, न्यूज़पेपर पढ़ता है तो आ, मतलब ख़राब महसूस होता है कि यार देश में क्या क्या हो रहा है, लेकिन आप यहाँ आके जब देखता है बंदा तो एक गर्व महसूस होता है। मुझे पर्टिकुलरली पर्सनली महसूस हुआ, बाकी मेरे ख्याल में मुझे ऐसा लगता है आपको भी महसूस होगा ही होगा, क्योंकि भाई जो चीज़ गर्व की बात है वहाँ तो गर्व महसूस होगा ही ना। अब दिल है तो धड़केगा, अब दिमाग है तो अब ऐसी चीज़ें देखेगा तो गौरव महसूस करेगा, गर्व महसूस करेगा, फ़ख्र महसूस करेगा। ये जैसे ही हम बाहर निकले तो ये सोवनिर शॉप थी, यहाँ से आप कुछ अगर परचेज़ करना चाहें, अब हम तो बिल्कुल थक के चूर चूर हो गए थे भाई साहब, हमने बोला हमसे नहीं जाया जाएगा अभी। और ये होगी लेफ़्ट साइड में, राइट साइड में है ये नमस्ते कैफ़े, कुछ खाना पीना चाहें यहाँ खा लें। अब हमें तो जाना था यहीं पास में एक 500 मीटर में मैसूर कैफ़े है, मुझे वहाँ जाना था, तो इसलिए मैं वहाँ चले गया, हम यहाँ नहीं खाया। ये टिकट्स और थी पचास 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 रुपये की, तीन चीज़ें थी, उसमें एक था सेल्फी विद प्राइम मिनिस्टर, और प्राइम मिनिस्टर भी सिर्फ मोदी नहीं है, जितने भी प्राइम मिनिस्टर हैं आप किसी के साथ भी फ़ोटो ले सकते हैं। पचास रुपये की टिकट दे दी मैंने, उसके बाद दो चेयर हैं, एक पे आप बैठेंगे और एक पे मोदी जी की वो कंप्यूटर से फ़ोटो बनती है, उस पर लिखा भी हुआ देखिए please do not sit here. तो वहाँ पे मोदी जी, आपने मोदी जी सेलेक्ट कर लो या जवाहरलाल नेहरू सेलेक्ट कर लो, लाल बहादुर शास्त्री सेलेक्ट कर लो, कुछ भी आई के गुजराल सेलेक्ट करो, जो भी आप सेलेक्ट करो उसके साथ आपकी फ़ोटो आ जाएगी। इसके पचास रुपये लगते हैं एक बंदे के। ये ईमेल आईडी नोट कर रहे थे, हमारी ईमेल आईडी नोट करके आपको ईमेल कर दी जाती है फ़ोटो, वो तभी की तभी आ जाती है दो मिनट में। अगर ख़राब आपको लगे कुछ भी हो तो वो दोबारा सेंड करते हैं। अब ये दूसरा एक और है, ये पचास रुपये लेके आपको हैंड रिटन लेटर मिलेगा from your favourite prime minister. इसमें भी आप अपना फेवरेट प्राइम मिनिस्टर सेलेक्ट कर लें, मोदी हो मोदी सेलेक्ट कर लें। अब भारत में तो मोदी की वेव है, मोदी को का ही बोलबाला है, तो हमने तो मोदी की, मोदी जी सॉरी मोदी जी की ही हमने बना ली। ये देखें, ये एक मशीन है, इस तरीके से इसमें सब डेटा फीड होता है, तो ये सिग्नेचर मैनुअली कर रही है। तो हमने लिखवाया था, नाम लिखवा दिया था डियर जियाना के नाम से, और मोदी जी का साइन हो गया। जैसे ये देखें आप, dear Ziana we should remain student for life time, और नीचे है नरेंद्र मोदी जी का सिग्नेचर। तो ये इस तरीके से बन गया पूरा का पूरा, बड़ा मज़े का था ये पूरे। खैर पूरा museum ही खूबसूरत है, लेकिन ये वाला पार्ट मुझे सबसे बेहतरीन लगा, एक मतलब यादगार। अब ये एक और लास्ट पार्ट है, इसकी पचास रुपये की टिकट, स्ट्रॉल मतलब वॉक हो गया विद प्राइम मिनिस्टर। इसमें भी आप जो सा प्राइम मिनिस्टर को सेलेक्ट कर लें, मोदी जी को सेलेक्ट किया था हमने। और ये इस पर क्या है, ये ग्रीन स्क्रीन हो गई पीछे पूरी, आपको पता ही है यूट्यूब पे जैसे लोग वीडियो बनाते हैं। तो मेरी वाइफ और बेटी है, तो बच्चे की टिकट नहीं लगती, तो एक बंदे की पचास रुपये, तो इसमें हमने ये भी ले लिया था डेढ़ सौ रुपये डाल के। वैसे सौ रुपये की टिकट थी, मतलब टोटल ढाई सौ रुपये खर्चे में मोटा मोटी सारी चीज़ कवर हो गई है। तो दिस वाज आल्सो नाइस. हालांकि वीडियो और फोटो वो क्वालिटी उतनी मज़े की नहीं थी, वो देख के ऐसा लग रहा है कि यार कोई एडिट शेडिट करवाई हुई है आपने। तो वीडियो और फोटो जो थी वो आप बनवाना चाहे बनवा लें, लेकिन मैं कहूँगा कि रहने ही दे।
ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, आप बनाना चाहें बनवा लें। मेरे को उतनी वो, क्योंकि मैंने देखने के बाद वो मज़ा सा नहीं आया, बट वो hand written signature that was something very nice, I personally loved it, मुझे वो चीज़ बड़ी पसंद आई। तो ये सब चीज़ों में हालांकि मुश्किल से दो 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 मिनट लगते हैं। ये देख लें आप, ये वीडियो जैसा मैं बता रहा था ना, ये इस तरीके का वीडियो आता है। ये मोदी जी चल के आ रहे हैं, ये मेरी प्यारी सी वाइफ और मेरी प्यारी सी बेटी चल के आ रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें आपके सामने मैंने वीडियो बना के आपके सामने रख दी। Free Parking है, Teen Murti Marg एरिया, Pradhanmantri Sangrahalaya, दिल्ली।